जै मसी की दोस्तों, आज के स्वर की मन्ना का भाग हमने लिया है, भजन सरीता के पुस्तक, उसका आठारवा अध्याय और उसका चौते स्वावचन. वचन कहता है, वो मेरे हातों को युद्ध की कला सिखाता है, जिससे मेरे बाहें कांसे का धंश तक छुका देती हैं. धन्यवाद पिता परमेश्वर इस वचन के लिए, परमेश्वर, हातों को युद्ध की कला. मैं जब इस वचन को पढ़ता हूं दोस्तों तो मेरे जहन में वो हाथ आते हैं वो इशू के हाथ जो लहू लुआन थे वो हाथ जिन में कीले चुभी थी वो पैर जिन में कीले चुभाई गई थी और उन्ही हाथों ने लोगों को आशीश दिया था उन्ही हाथों ने नम्र बन कर लोगों को गले लगाया था उन्ही हाथों ने अपनी बाहें पहला कर लोगों को अपने पास बुलाया था और उन्हें आशीश दिया था उन्हें मुक्ती दी थी मैंने मुझे उन हातों के बारे में उन हातों को जब मैं देखता हूँ तो मुझे एहसास होता है उसके प्यार का मुझे एहसास होता है उसके त्याक का मुझे एहसास होता है और वही कला परमेश्वन ने हमें सिखाई है वो कला हमारे पास है इन हाथों को जोड़कर हम दूसरों के साथ मिल मिलाप कर सकते हैं इन हाथों को जोड़कर हम दूसरों को शमा कर सकते हैं इन हाथों को जोड़कर हम शमा मांग सकते हैं इन हाथों को जोड़कर हम दुश्मनों को अपना बना सकते हैं जैसे इसी बच्छन में कहा गया है कि वो कला इतनी ज़्यादा महतपोर है कि वो कांसे के धनश को भी जुका देती है चाहे कितना भी कोई भी दुश्मन आपका हो चाहे कोई भी आप से कितनी भी नफरत करता हो लेकिन परमेशर ने जो हमें युद्ध की कला सिकाई है परमेशर ने जो हमें कला सिकाई है उस कला के मताबिक हम किसी भी दुश्मन से किसी भी भाई किसी भी बहन किसी भी अपने रिश्टार के मन से नफरत को निकाल कर फेक सकते हैं और उसके अंदर प्यार उड़े सकते हैं महबत उड़े सकते हैं क्या किया था परमेशर ने अपनी और से दूसरा करुंधियन पांच का ठारा कहता है कि अपनी और से परमेशर ने हमारे साथ मेल मेलाब किया अपनी और से उसने हाथ मिलाया उसने हमारी और हाथ पहलाया कि बेचे मेरे बच्चे मेरे पास हा मैं तेरे हर गुनाओ को माफ करता हूँ मैं तेरे हर अपरादों को भूलता हूँ तू आ मेरे पास और मैं तुझे गले लगाने के लिए तैयार हूँ अलेलुया यही वो हाथ है जिन्नोंने हमें आशीश दी यही वो हाथ है जिनोंने हमें जीना सिखाया हमें बताया कि हमें किस तरीके से जिन्दगी में जीना है उस स्वर्ग को इस धर्ती पर कैसे लाना है उस स्वर्ग को इस धर्ती पर कैसे महसूस करना है वो कला परमेशर ने हमें सिखाई है वो कला हमें परमेशर ने हमारे अंदर उड़े ली है इसलिए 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 दूसरा करुंथियन पांच का बीस का कहता है इसलिए हम मसी के रासदूत है मानो परमेशर हमारे दोरा विंती कर रहा है हम मसी की ओर से तुम से निवेदन करते हैं कि परमेशर के साथ मेल मिलाब कर लो उसने हमें मेल मिलाब की सेवी काई दी है उसने हमारे अंदर मेल मिलाब का वचन बोया है और वो कहता है कि मानो विंती कर रहा है हमारे दोरा कि हम लोगों के साथ मेल मिलाब करवाएं परमेश्वर का मिल मिलाव, इशू का मिल मिलाव, तो दोस्तों ये युद्ध की कला जो परमेश्वर हमें से काई है, जो इशू ने हमारे अंदर डाली है, उस कला का हम उपयोग करें, और लोहों को परमेश्वर के साथ मिलाएं, मिलाएं, उनको बताएं, कि हमारा सच्चा प पिता कौन है तुम्हारा सच्चा पिता कौन है तुम्हारा आनात नहीं हो तुम्हारा पिता है इस धर्टी पर तुम्हारा पिता है इस स्वर्ग में तुम्हारा पिता है जो तुमसे प्यार करता है और तुम्हें पाने के लिए उसने अपने एकलोते पुत्र का बलेदान दि उसने अपनी बाहें पहलाई है, हालेलिया, याद करियो उस दुर्श्च को पर मेश्वर, लुका पंदुरा ग्यारा में जब खोया हुआ पुत्र, चला जाता है अपने पिता के पास से, और शैतान के चंगल में फंस जाता है, लेकिन जैसे उसको अहसास होता है, जैसे वो प गले लगाता है, उसको गले लगाता है और प्यार करता है, कि मेरा खोया हुआ पुत्र जो मर गया था, वो आज मानो जिन्दा हो गया है, दोस्तों, मेरा पिता, आपका पिता, सुरगी पिता, इस जगत का पिता, सर्वशक्ती मान पिता, वो आज भी आपके लिए, आपके बेहनों के लिए आप करेशगारों के लिए बाहें पहला एक खड़ा इंतजार कर रहा है कि मेरे बच्चे आओ और मैं तुम्हे अपना बनाना चाहता हूँ, तुम खो गए हो, आओ मेरे पास हो, मैं अपनी बाहें पहलाता हूँ, तो आईए, इसकाला को हम उप्योग करें औ और परमिशर खसू समचार दुनिया तक पहुंचाएं, धन्यवादे थे परमिशर इस सुभा के लिए, ते जो पस्यती का आशीश हमारे साथ है, तुने जो गुण हम में दिये हैं, परमिशर उन गुणों का हम उप्योग कर सकें, ऐसे आशीश, ऐसी कृपा, ऐसा सामर्त, परमिशर ऐसी बुद्धी और ऐसी काला जो तुने हमें दी है, वह हम उसका उप्योग कर सकें, ऐसी बुद्धी थे, ऐसा आशीश थे, ऐसा सामर्त थे, ऐसा आशीर वाद थे, हमरे सुनने वाले हर भाई वेन के लिए सुक और शांती और चंगाई मांगता हूं, धन्यवा